नाभस योग अध्याय में अब हम आकृति योगों के लक्षण पढ़ेंगे। ग्रहों की स्थिति से जैसी जिसकी आकृति होती है उस प्रकार के नाम और फल होने के कारण गदा आदि बीस आकृति योग कहे गए हैं। आकृति योग के लक्षण। आसन केंद्र द्वयगे सर्वे योगो गदाह्यम शकटम लगन जायास्थयी खाम्बूर गे समृते योग श्रृंगाटकम नाम लग्नात् मस्तप स्थितै अन्य स्थानात् त्रिकोण स्थई सर्वे योगो हलाभिगय लग्न जाया स्थितै सौम्ये पापाखये खाम्बूर संस्थिते योगो वज्राभिज्ञ प्रोक्तः विपरीत स्थितिर्यैव। समीप के दो स्थानों, दो केंद्र स्थान में जब सब ग्रह हो तो गदा नामक योग होता है। समीप के दो केंद्र स्थान है, जैसे हम इसमें देख रहे हैं कि दो केंद्र स्थानों में यदि सभी ग्रह स्थित हों तो उसे गदा योग कहते हैं। यह चार प्रकार से हो सकता है कि जैसे दो बिल्कुल समीप के स्थानों में हो तो गदा योग, यदि लगन और सप्तम में सब ग्रह हो तो शकट योग, लगन और सप्तम में सब ग्रह हो तो शकट योग, तथा चार और दस में सब ग्रह हो, चार चार चौथे भाव में और दसवें भाव में सभी ग्रह स्थित हो तो यह विहग योग होता है। यदि लगन से त्रिकोण एक पाँच नौ में सब ग्रह हो तो श्रृंगाटक नाम का योग होता है, श्रृंगाटक योग। लगन से लगन पाँच और नौ, लगन से त्रिकोण स्थानों में सभी ग्रह हो तो ये श्रृंगाटक योग होता है। तथा लगन से अन्य स्थान से त्रिकोण हो, लगन के अन्य स्थान से त्रिकोण में सब ग्रह हो तो यह बल योग होता है। अन्य त्रिकोण स्थान का अर्थ है कि, कि दो छः दस में, दो छः और दस में ये एक त्रिकोण हुआ, फिर तीन सात और ग्यारह में सभी ग्रह हो, फिर चार आठ और बारह में सभी ग्रह हो, तो यह तीन लगन एक पाँच नौ के अलावा ये तीन त्रिकोण और हैं। एक पाँच नौ में सभी ग्रह स्थित हो तो वह श्रृंगाटक नाम का योग है। यदि अन्यत्र स्थानों, अन्यत्र त्रिकोण स्थानों में सभी ग्रह हो तो वह बल योग है। तथा सब शुभ ग्रह केवल लगन और सप्तम में हो और केवल पाप, सब पाप ग्रह दशम और चतुर्थ में हो तो वह वज्र योग कहलाएगा। जैसे शुभ ग्रह गुरु, बुध और शुक्र ये लगन और सप्तम में, और सभी पाप ग्रह शनि, मंगल, सूर्य ये सब चौथे और दसवें स्थान पर।
इसी का उल्टा यव योग होगा। इससे विपरीत अर्थात केवल सब पाप ग्रह लगन सप्तम में और सब शुभ ग्रह दसम चतुर्थ में हो तो यह यव योग कहलाता है। गदा योग में उत्पन्न हुआ जातक धन के लिए मेहनत करने वाला, यज्ञ करने वाला, शास्त्र और संगीत में निपुण, सुवर्ण, रतन आदि धन से युक्त होता है। शकट योग में उत्पन्न हुआ जातक शकट योग यानी जब प्रथम और सप्तम में सभी ग्रह स्थित हो तो ऐसा जातक रोगी, कुनखी, मूर्ख, गाड़ी से जीविका करने वाला, निर्धन और मित्र आदि से हीन होता है। इसी प्रकार पक्षी योग में, विहग योग में उत्पन्न हुआ जातक जातक भ्रमणशील, परतंत्र, दूत, सूरत से जीविका वाला, ढीठ और झगड़ालू होता है। इसी प्रकार श्रृंगाटक योग में उत्पन्न हुआ जातक कलहकारक, योद्धा, सुखी, राजा का प्रिय, सुंदर पत्नी वाला, धनी और स्त्री का द्वेषी होता है। इसी प्रकार हल योग में उत्पन्न हुआ जातक, हल योग यानी एक पाँच नौ से अन्यत्र कहीं त्रिकोण में ग्रह स्थित हो, दो छः दस में, तीन सात ग्यारह में या चार आठ बारह में सभी ग्रह स्थित हो तो ऐसा जातक बहुभक्षी, दरिद्र, कृषक, दुखी, उद्वेग युक्त और भाई बंधुओं से युक्त होता है। वज्र योग में उत्पन्न हुआ जातक शूरवीर, सुखी, सुंदर, भाग्यहीन, खल और लोगों का विरोधी होता है। यव योग में उत्पन्न हुआ जातक व्रत नियम सुकर्म में तत्पर, मध्य अवस्था में सुखी, धन पुत्र से युक्त और स्थिर बुद्धि वाला होता है। यदि सभी ग्रह केंद्र स्थानों पर में स्थित हो तो कमल नाम का योग होता है। कमल योग में उत्पन्न जातक धनी, गुणी, दीर्घायु, यश प्राप्त करने वाला, सैकड़ों सुकर्म करने वाला राजा होता है। यदि सभी ग्रह केंद्र के अलावा पणफर या आपोक्लिम में हो, पणफर अर्थात दो पाँच आठ ग्यारह में हो या फिर आपोक्लिम में हो, तीन छः नौ बारह में हो तो वापी नामक योग होता है। वापी नामक योग में उत्पन्न हुआ जातक धन इकट्ठा करने में चतुर, स्थिर धन वाला, स्थिर सुख वाला, पुत्रवान, नृत्य नाटक आदि करने वाला और सुखी होता है। यदि लगन, चतुर्थ, सप्तम और दशम इनसे लगातार चार स्थानों पर सभी ग्रह स्थित हो तो युप, शर, शक्ति और दंड नामक योग होते हैं। युप योग यदि लगन से लगातार चार स्थानों में सभी ग्रह स्थित हो तो यह युप नामक योग होता है। युप योग में उत्पन्न हुआ जातक आत्मज्ञानी, यज्ञ करने वाला, स्त्री से सुखी, बलवान, व्रत नियम को पालने वाला विशिष्ट पुरुष होता है। यदि चतुर्थ स्थान से चार स्थानों में सभी ग्रह स्थित हों तो शर नामक योग होता है। शर योग में उत्पन्न हुआ जातक जेल खाने का मालिक, शिकार से धन कमाने वाला, मांस भक्षी, हिंसक, कुत्सित कर्म करने वाला होता है। शक्ति योग, यदि सप्तम भाव से चार स्थानों पर सभी ग्रह स्थित हो तो वह शक्ति योग कहलाता है। शक्ति योग में उत्पन्न हुआ जातक धनहीन, निष्फल जीवन जीने वाला, दुखी, नीच, आलसी, दीर्घायु, युद्ध में निपुण और सुंदर स्वरूप वाला होता है। यदि दशम से चा, अगले चार स्थानों में सभी ग्रह स्थित हो तो वह दंड नाम का योग होता है। दंड योग में उत्पन्न हुआ जातक पुत्र, स्त्री, धन से हीन, निर्दयी, अपने परिजनों से त्यक्त, दुखी और नीचों का सेवक मनुष्य होता है। यदि लगन से, चतुर्थ से, सप्तम से या दशम से, इनसे सभी सात ग्रह सात स्थानों पर स्थित हो तो नौका, कूट, छत्र और चाप योग कहलाता है। नौका योग, यदि लगन से आगे शुरू कर सात स्थानों पर सभी सात ग्रह स्थित हों तो यह नौका योग कहलाता है। नौका योग में उत्पन्न हुआ जातक जल में उत्पन्न मोती आदि से जीविका करने वाला, बहुत आशा करने वाला, विख्यात, दुष्ट, कंजूस, मलिन और लोभी होता है। कूट योग, यदि चतुर्थ भाव से आगे सात स्थानों में सभी ग्रह स्थित हो तो वह कूट योग कहलाता है। कूट योग में उत्पन्न हुआ जातक मिथ्याभाषी, जेलर, धनहीन, शठ, क्रूर, दुर्ग स्थान में रहने वाला होता है। क्षत्र योग, यदि सप्तम स्थान से आरंभ कर सात स्थानों पर सभी ग्रह स्थित हों तो वह छत्र योग कहलाता है। छत्र योग में उत्पन्न हुआ जातक अपने कुटुंबों का पोषक, दयालु, अनेक राजाओं का मान्य, श्रेष्ठ बुद्धि वाला और दीर्घायु होता है। चाप योग, यदि दशम स्थान से आरंभ कर सात स्थानों में सभी ग्रह स्थित हो तो वह चाप योग कहलाता है। चाप योग में उत्पन्न हुआ जातक मिथ्यावादी, जेल का मालिक, चोर, धूर्त, वन विहार करने वाला, भाग्यहीन और वयस्क के मध्य में सुखी होता है। यदि लगन से आरंभ कर एक एक के अंतर पर छह स्थानों पर सभी ग्रह स्थित हो तो चक्र योग कहलाता है और द्वितीय स्थान से आरंभ कर एक एक स्थान के अंतर पर छह स्थानों पर सभी ग्रह स्थित हो तो वह समुद्र योग कहलाता है। समुद्र चक्र योग में उत्पन्न हुआ जातक अनेक राजाओं से वंदित चक्रवर्ती राजा होता है और समुद्र योग में उत्पन्न हुआ जातक बहुत रत्नों और धन से पूर्ण, लोकप्रिय, भोगी, सुपुत्रवान, स्थिर धन वाला और सुशील होता है। इस प्रकार नाभस योगों में हमने यह बीस आकृति योग कहे हैं। धन्यवाद।